आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 3rd semester के इंग्लिश के most important question and answer के बारे में। जिन भी छात्रों की परीक्षा 3rd semester की इंग्लिश की होने वाली कल परसों या फिर आने वाले दिनों में, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन एंड आंसर दोनों इंक्लूड किए हैं जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है। देख लीजिए, सब देखिए सेमेस्टर आपका थर्ड है, ठीक है, B.A 3rd semester, और जो सब्जेक्ट है वो इंग्लिश है, देख लीजिए ये भी। और प्रश्न पत्र का जो नाम है वो भी आपको दिख रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग सभी, ठीक है। सब्जेक्ट इंग्लिश हो गया, प्रश्न पत्र का नाम है ब्रिटिश एंड अमेरिकन ड्रामा। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो आपके ब्रिटिश एंड अमेरिकन ड्रामा से होंगे। 75 नंबर का पूर्णांक ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में होता है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर पे। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि डिस्कस, ठीक है, बर्नर्ड फा एज आ ड्रामेटिस्ट, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि एक नाटककार के रूप में बर्नर्ड की चर्चा करें। तो बर्नर्ड एक प्रमुख नाटककार और प्रमुख राइटर हैं, ठीक है, ग्रेट राइटर हैं, मेन राइटर हैं। तो इनके ऊपर चर्चा करना ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप तैयार कर लेंगे। आंसर भी आप लोगों के समस्त है। ज़्यादा हम इस वीडियो में डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि टाइम ना होने के कारण हम आपको सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से इस बार परीक्षा में आने वाले हैं उनको आपको सिलेक्ट कराएंगे। बाकी उत्तर भी मैंने आप सभी के समस्त नीचे प्रस्तुत भी कर दिया है, वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है भैया कि, अ, मर्डर्ड इन the, ध्यान से सुनेंगे, मर्डर्ड, अ, इन the, ठीक है, कैथरो, cathedral is classical both in form and content discuss. Question को फिर से जितनी बार आपको समझ में ना आए उतनी बार पहले तो क्वेश्चन पढ़ लिया करें आप, तभी आपको उत्तर अच्छे से दे पाएंगे, ठीक है। तो murder in the cathedral is classical both in form and content discuss. तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कि कै-, ठीक है, कैथेड्रल में हत्या, जो कैथेड्रल में एक हत्या हुई थी, ठीक है, कैथेड्रल में हत्या रूप और सामग्री दोनों में शास्त्रीय है, चर्चा वैसी पे करना आपको, ठीक है। यानी कि कैथेड्रल में हत्या रूप, ध्यान सुनेंगे, कैथेड्रल में हत्या रूप और, और सामग्री दोनों में शास्त्रीय है, इस विषय पे आपको चर्चा करना है, ठीक। वही लिखना है यहाँ पर कि the need of the modern age was not a just a revival of, ठीक है, poet drama but poet drama of a new order. तो इस प्रकार आपको लिखना है। ये भी कई बार प्रश्न आ चुका है, तो इस बार गारंटी नहीं कि आएगा आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि कई बार परीक्षा में रिपीटेड है और मैंने देखा भी है, ठीक है, कि what is, ध्यान से सुनेंगे, what is Christian, ठीक है, मार्टिरडम, ठीक है, मार्टिरडम, ओके। तो इस क्वेश्चन कह रहा है कि इस, इसका मतलब होता है क्रिश्चियन, आप लोग समझते हैं ईसाई, ठीक है, और इसका मतलब शहादत, ठीक है। तो मतलब कि जो ईसाई शहादत है वो क्या होता है ये आपको बताना है, ठीक है। What is Christian, ठीक है, what is Christian, a, martyrdom. तो आपको यहाँ पर उत्तर भी मिल जाएगा कि a Christian martyrdom is a design of God not a, ठीक है, division of work of man. तो इस प्रकार आपको उत्तर भी लिखना है, ये भी कई बार आ चुका है, तो इसको भी आप टिक कर सकते हैं। अगला कह, क्वेश्चन कह रहा है कि भैया brief summary of street car names desire, यानी ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक आप लोग कार तो सुने होंगे जिसका नाम डिजायर, स्विफ्ट डिजायर तो नाम सुना होगा ना, वही क्वेश्चन ये कह रहा है कि, ए, डिजायर नाम की एक स्ट्रीट कार का संक्षिप्त सारांश दीजिए, मतलब कि एक जो डिजायर कार होती है उसका आपको परिचय देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखना है कि street car name Dzire is a, ठीक है, predominantly about the relationship between the three characters Stella, Blanche and Stanley, Blanche and Stella are sister. तो इस प्रकार आप इसके बारे में लिखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आया, इसलिए मैं आपको सिलेक्ट करा रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि who are the character in the play, ठीक है, who are the characters in the play, यानी कि नाटक के पात्र कौन-कौन हैं उसके बारे में आपको लिखना है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्जाम में कई बार रिपीटेड है, तो इसको जरूर तैयार करके जाएगा, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आने के। ध्यान से सुनते रहिए आप सभी प्रश्न और उत्तर भी आप लोगों के समस्त हैं, उनको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया discuss T S Eliot, Eliot T S Eliot एक प्रमुख राइटर हैं इंग्लिश के, ठीक है। तो discuss T S Eliot as a symbolic poet, मतलब कि, अ, ये क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतीकात्मक रूप में टी एफ इलियट की चर्चा करें, यानी कि प्रतीकात्मक, अ, कवि के रूप में टी एफ इलियट पर चर्चा आपको करना है, बस यही क्वेश्चन कह रहा है, क्योंकि ये क्या है, प्रतीकात्मक, अ, अ, कवि हैं, ठीक है, जिसको हिंदी में प्रतीकात्मक कवि बोलते हैं और इंग्लिश में सिंबॉलिक, ठीक है, सिंबॉलिक पोएट बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार परीक्षा में आ चुका है, इस बार भी आएगा, आएगा पूरा उम्मीद है। और टी एफ इलियट से जुड़ा तो क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, दो तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा who was Victor frame, ठीक है, तो ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि हमेशा रिपीट ही रिपीट होता, मैंने जब तक देखा पेपर ना बी ए थर्ड सेमेस्टर ये वाला आपका इंग्लिश का, जब जब देखा है क्वेश्चन जरूर देखने को मिला कि who was, ठीक है, ग्रेगरी सोलोमन, ठीक है। इस क्वेश्चन का मतलब है कि जो ग्रेगरी सोलोमन कौन थे, ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो ग्रेगरी सोलोमन है वो कौन थे, तो उसी के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। एक नाम है जिसका नाम है ग्रेगरी सोलोमन, तो इनके बारे में आपको परिचय लिखना है, ओके। महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। अगला भी कई बार परीक्षा में देखने को मिला कि write a short note on the price, यानी कि जो मूल्य होता है उस पर आप लोगों को एक शॉर्ट नोट लिखना है, इसके बारे में परिचय लिखना है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे कि डिफाइन आ, आगे आ जाइए पहले आप लोग ध्यान से सुनेंगे, ओके। और ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीटेड जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये क्वेश्चन कह रहा है कि डिफाइन आ, ठीक है, chorus in not more than hundred words, मतलब आपको कोरस के बारे में डिफाइन करना है और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ कम से कम सौ शब्द के अंदर ही। वही कह रहा है कि In not more than hundred words, मतलब कि सौ वर्ड से सौ शब्दों से ज़्यादा नहीं, सौ शब्द से कम में ही आपको डिफाइन करना है कोरस के बारे में। महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी हेल्पफुल है, परीक्षा में कई बार आ चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि थ्रो लाइट ऑन रोल, ठीक है, throw light on role of handkerchief. तो ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, मैंने नहीं देखा कि कई बार आया है, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। जो जो मुझे लगेगा कि हाँ ये महत्वपूर्ण, ये कई बार पूछा गया, उसके बारे में आपको जरूर बताएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is problem play, do you think that Arms and the Man is a problem play, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आपकी परीक्षा में देखने को मिला है, क्योंकि आपके जो पाठ्यक्रम है B.A 3rd semester English में, ठीक है, एक लेसन का ही नाम है, ठीक है, आर्म्स एंड the man, ठीक है। तो उससे जुड़े क्वेश्चन करीब करीब दो तीन देखने को मिलेंगे, कम से कम तो दो तो आएंगे ही आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इसके बारे में आपको तैयार कर लेना, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है भैया कि in which way the play Arms and the Man the first of truly, ठीक है, सेवन प्ले, ट्रोली, ठीक है, ट्रोली यानी कि सत्यता के साथ, ठीक है, ट्रोली, ठीक है, सेवन प्ले, ये भी कई बार आ चुका है और arms, arms and the man से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, दाएं हंड्रेड परसेंट याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन कि write a note on the use of irony in the play Arms and the Man, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what are the chief characteristics of Eliot poetry, तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि what are the chief, ध्यान से सुनेंगे, what are the chief characteristics of Eliot's poetry, यानी कि जो इलोट्स हैं प्रमुख राइटर हैं इंग्लिश के, इनकी जो पोएट्री है उसमें क्या मुख्य विशेषताएं हैं उसके बारे में लिखना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी आएगा पक्का, ध्यान से सुनेंगे। इलोट से जुड़े करीब करीब दो तीन क्वेश्चन आएंगे, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने को उम्मीद है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि write a short note on importance of temples in the ठीक है, मर्डर इन the, ठीक है, कैथेड्रल। कैथेड्रल पे आप लोगों को एक मतलब कि एक क्वेश्चन कह रहा है कि write a short note importance of the temples, यानी कि जो एक तरीके से बोल सकते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि write a short note on importance of the टेम, ठीक है, tempters, tempters in the murder in the ठीक है, कैथेड्रल, यानी कह रहा कि कैथेड्रल में हत्या में प्रोभल, ठीक है, प्रो, प्रलोभन देने वालों के महत्व पर, प्रलोभन देने वालों के महत्व पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, ठीक है। ये भी कई बार आ चुका है, इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला है क्वेश्चन की what are the chief influence of the imagist on the poetry of mister T S Eliot, ये भी मिस्टर टी एस इलियट से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट मैंने आपको बता ही चुका हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is flashback, flashback के बारे में अच्छे तरह आप जानते होंगे, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्लैशबैक वाला। अगला है कि what are the example of, ठीक है, स्पोनिज्म, स्पोनरिज्म पे आप लोगों के एग्जाम्पल सहित लिखना है इसके बारे में, ठीक है। What are the examples of spoonerism के उदाहरण देते हुए आपको समझाना बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भैया कि what are the examples of stage direction, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण कई बार आ चुका है, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है इसलिए इसको इग्नोर कर देंगे, ठीक है, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि who, who is the compared to, ठीक है, Don Quixote in Arms and the Man. तो आर्म्स एंड दी आपके अं-, को, मतलब कि, अ, 3rd semester में एक लेसन का नाम है, तो उससे जुड़े क्वेश्चन मैंने आपको बताया रखा आएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा कि ए, what is, a, closet drama, एक ड्रामा है क्लोजेट, इसके बारे में आपको लिखना है, अभी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये भी कभी कदार क्वेश्चन आता है, इसको what is the, ठीक है, कैलोफोनी, ये भी इतना महत्वपूर्ण है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहे पढ़ सकते हैं, इग्नोर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है डिस्कस करिकुलम क्वेश्चन, ठीक है, करिकुलम क्वेश्चन के बारे में आप तैयार कर सकते हैं, ये भी कभी कदार आ जाता है। अगला क्वेश्चन है कि what is इक्वे, ठीक है, इक्वेशन, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, ठीक है। अगला कि what are the types of, uh, conflicts, ये महत्वपूर्ण, इसको तैयार कर लेंगे। उत्तर नीचे आप लोग तैयार कर लीजिए, हमारे पास समय नहीं ज़्यादा, इसलिए हम आपको डिस्कस नहीं कर पाएँगे ज़्यादा, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डिफाइन इपिथेट्स, ठीक है, डिफाइन इपिथेट्स के बारे में आपको लिखना है, डिफाइन करना है इपिथेट्स के बारे में, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है इपिथेट्स वाला, ओके। अगला क्वेश्चन कि नेम काइंड्स ऑफ कॉमेडी, ये भी महत्वपूर्ण कई बार आ चुका है। What is, uh, meaning of comedy, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ओके। और लिखना है कि, लिखा है कि सा, अ, योर, ठीक है, इक्वेंटेंस, ठीक है, acquaintance with classical comedy, comedy से जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है। और कॉमेडी से जुड़े एक दो क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे, देखिए 100% श्योर है, ठीक है। What is authorial, ठीक है, इंस्टीट्यूशन, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं। ये वाला इंपॉर्टेंट है कि what is the tragedy comedy, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। Name any two tragedy comedies, तो यहाँ पर नाम भी लिखें कौन कौन से हैं दो, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। ये वाला इतना महत्वपूर्ण नहीं, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि what is the meaning of tragedy, tragedy का मतलब आपको बताना है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और what are the type of tragedy, कितने प्रकार होते हैं ट्रेजिडी के, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। Define, uh, of tragedy by the, ठीक है, ये महत्वपूर्ण, आपको डिफिनेशन बताना, डिफिनेशन ऑफ ट्रेजिडी बाय, ठीक है, अरिस्टोटले के बारे, मतलब कि, ए, अरिस्टोटले के अनुसार इसकी डिफिनेशन आपको बताना है ट्रेजिडी की, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। What is the domestic tragedy, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। What is the problem play, ये भी कई बार आ चुका है, इस बार आएगा नहीं आएगा लेकिन आया था पिछले सालों में, ठीक है। तो इस प्रकार कुछ क्वेश्चन इसमें देंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, कुछ ना कुछ आपकी जरूर हेल्प मिलेगी। मैं ये कहना ही कह रहा, ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, लेकिन 5 से 6 प्रश्न इसमें से आपकी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेंगे, चाहे अति लघुत्तरीय में आए, वो चाहे लघुत्तरीय में आए, चाहे दीर्घोत्तरीय में आए, यानी कि चाहे वही वेरी शॉर्ट में आए, चाहे शॉर्ट में आए, चाहे वो लॉन्ग में आए, आएंगे जरूर। आपको और देखने को मिलेगा एक पोर्शन जहाँ पर आपको संदर्भ सहित व्याख्या, यानी कि संदर्भ को इंग्लिश में बोलते हैं रेफरेंस, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट को बोलते हैं संदर्भ और एक्सप्लेनेशन को बोलते हैं व्याख्या। तो ये संदर्भ सहित व्याख्या करने वाला भी आपको एक पोर्शन मिलेगा, जिसकी आप लोगों को कुछ पैराग्राफ दिए जाएंगे तीन से चार लाइन की, और उसमें पूछा जाएगा कि इस पैराग्राफ की आप लोगों को reference and context and explanation लिखना है। मतलब कि वो जो पाठ्य, मतलब कि जो पैराग्राफ है, जो चार पांच लाइन दी गई हैं, वो कौन से लेसन से ली गई हैं, उसके राइटर कौन है, ठीक है, और उसके बाद लिखने के बाद आपको एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा, ठीक है। रेफरेंस में मतलब संदर्भ में यही लिखेंगे भैया कौन से राइटर ने लिखा है और लेसन का क्या नाम है और इसमें क्या बताया गया है। उसके बाद आप कॉन्टेक्स्ट में लिखेंगे मुख्य तथ्य कि ये भाई लाइन जो है, पैराग्राफ है, इसका मेन मतलब क्या है, ठीक है, वो कॉन्टेक्स्ट में यानी कि प्रसंग में आप लिखेंगे, ठीक है, और एक्सप्लेनेशन में उसकी व्याख्या करनी होती है तो उसका मतलब क्या होता है वाकई में, ठीक है, उस पैराग्राफ का। तो इस प्रकार आपको संदर्भ सहित व्याख्या वाला भी पोर्शन देखने को मिलेगा, जो कि करीब करीब दस से बारह नंबर का आता है, ठीक है। बाकी सब क्वेश्चन होते हैं, तो कुछ ना कुछ आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी, थोड़ा बहुत आइडिया आपको लग जाएगा। ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे क्वेश्चन आएंगे, लेकिन आप इन सभी प्रश्नों को उत्तर अच्छे थोड़ा ध्यान के पूर्वक तैयार करके जाएंगे तो थोड़ी बहुत ज़रूर हेल्प मिलेगी, ठीक है। बाकी हम आपको बता दें कि इसमें हम इंग्लिश वाले सब्जेक्ट में ज़्यादा हम आपकी मतलब ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन और सब्जेक्ट में हम आपको बहुत सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें थोड़ा आप लोग समझ गए कि थोड़ा इंग्लिश ना है, वीक भी है हमारी भी, ठीक है, लेकिन जहाँ तक हो सकता है हम आपकी हेल्प करते हैं। जय हिंद।